Hello friends, good evening, welcome to nature is life. Friends, मैं आज एक Nursery visit करने आई हूँ। तो हम गार्डनर्स जब भी नर्सरी जाते हैं तो हमें लगता है कि हम ये प्लांट भी ले लें, ये प्लांट भी ले लें। तो मैं आज आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ कि हमें अभी नर्सरी से कौन से प्लांट बाय करने चाहिए और कौन से प्लांट बाय नहीं करने चाहिए, क्योंकि बाकी सीज़न में तो हम अपने प्लांट को बचा लेते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा टफ कंडीशन होती है समर सीज़न में। इस सीज़न में हम अपने प्लांट को बचा पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। तो शुरुआत करते हैं इस Nursery visit की। तो सबसे पहले फ्रेंड ये है डहलिया के प्लांट। तो डहलिया के प्लांट तो सभी गार्डनर्स को बहुत पसंद होते हैं, क्योंकि इनके फ्लावर काफ़ी ज़्यादा बड़े साइज़ में आते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा कलर्स में भी मिल जाते हैं। अब इनका सीज़न जाने वाला है, इनमें अप्रैल तक फ्लावर आएँगे, इसके बाद इनमें फ्लावर आने बंद हो जाएँगे। लेकिन अभी हम इन्हें बाय कर लेते हैं तो हम इनके ट्यूबर्स को सेव करके रख सकते हैं और नेक्स्ट ईयर फिर हम इनकी कटिंग से ढेरों प्लांट बना सकते हैं। और अभी ऑफ सीज़न में ये प्लांट हमें कम रेट में भी मिल जाएँगे, तो अभी आप इन्हें बाय कर लें। फिर ये है लैला मजनू का प्लांट। इनके बैक साइड की जो लीफ है वो रेड कलर में होती है और ऊपर से ये ग्रीन कलर की होती है। तो ये एक परमानेंट प्लांट है और बहुत लो केयर प्लांट है, तो इसे भी आप बाय कर सकते हैं। ये है रबर प्लांट। रबर प्लांट भी एक परमानेंट प्लांट होता है, तो आपके यहाँ साइड रहती है, तो आप इसे भी अभी बाय कर सकते हैं। इनके प्लांट बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। इसके बाद ये है कड़ी पत्ता। तो कड़ी पत्ता का तो हम डेली ही अपने घर में यूज़ करते हैं और ये एक परमानेंट प्लांट है, तो आप इसे भी अभी बाय कर सकते हैं। और फिर ये है एरेका पाम, तो एरेका पाम भी बाय कर सकते हैं। सॉन्ग ऑफ इंडिया, ये भी परमानेंट प्लांट है। ये है पॉइंसेटिया, तो अब इनका तो सीज़न जाने लगा है, लेकिन एक ये परमानेंट प्लांट है। बेशक समर में इनकी लीव्स कलर चेंज नहीं करेगी, लेकिन ये परमानेंट प्लांट है जो समर सीज़न में भी चल जाता है। तो ये हमारे गार्डन में ग्रीनरी तो ऐड करेंगे ही। फिर ये है पत्थर चटा, तो आप इसे भी ऐड कर सकते हैं। ये बहुत हार्डी प्लांट है, बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है, इन्हें भी आप बाय कर सकते हैं। फिर ये है लेटूस, तो समर सीज़न में तो हम सबसे ज़्यादा सैलेड का यूज़ करते हैं, तो आप इन्हें भी बाय कर सकते हैं। और यहाँ से ये सारी इनकी कटिंग्स तैयार हो रही हैं। वंडरिंग ज्यू देखिए कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है। ये फाइकस है, ये थुजा की कटिंग देखिए, ये बेड थुजा का कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। और ये जो ऐसे छोटे-छोटे प्लांट होते हैं ना, ये लगभग टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाते हैं, तो इन्हें आप बाय कर सकते हैं। ये पोथोज है। यहाँ से फिर ये सारी आप देखेंगे तो ये फाइकस की कटिंग लगी हुई है, क्रोटोन है।
ये सभी परमानेंट प्लांट है तो फाइकस भी आप बाय कर सकते हैं, क्रोटोन की वैरायटी भी जो भी आपको पसंद है वो बाय कर सकते हैं। आप जरबेरा भी अभी बाय कर सकते हैं क्योंकि ये भी परमानेंट प्लांट है और ये सालों साल चल जाता है, ये समर सीज़न में भी फ्लावरिंग करता है। फिर ये पेंटास, पेंटास एक परमानेंट प्लांट है, आप इन्हें भी बाय कर सकते हैं और ये समर सीज़न में बहुत ज़्यादा हैवी ब्लूमिंग करता है, तो आप इन्हें भी अभी बाय कर लें। ये है डायंथस, तो डायंथस प्लांट की अगर आप थोड़ी सी केयर कर लें, आपके यहाँ बहुत ज़्यादा तेज़ धूप ना रहती हो तो ये प्लांट समर सीज़न में भी चल जाता है, तो आप डायंथस को भी अभी बाय कर सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिए ये सेरेमिक पॉट का बहुत ही ब्यूटीफुल कलेक्शन है, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल पॉट्स के कलेक्शन है यहाँ पे, आपको सभी टाइप के पॉट्स मिल जाएंगे। तो आप पॉट्स भी बाय करना चाहते हैं तो अभी इन्हें भी बाय कर सकते हैं। फिर आप ओरिएंटर, ओरिएंटर भी परमानेंट प्लांट है और समर में बहुत हैवी ब्लूमिंग करता है, तो इन्हें भी बाय कर सकते हैं। यहाँ से ये सारे सकुलेंट है जिसमें लक्ष्मी कमल का सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल कलेक्शन है और करशुला का, तो आप इन्हें भी बाय कर सकते हैं। सकुलेंट तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। और ये सारी कैलेंचू है, तो कैलेंचू भी आप अभी बाय कर सकते हैं क्योंकि ऑफ सीज़न में ये कम रेट में मिल जाएंगी और हम इनकी कटिंग लगा के इन्हें मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, तो आप इन्हें भी अभी बाय कर लें। और ये सारे हैं लेटुस। ये है क्रोटोन, तो क्रोटोन तो परमानेंट प्लांट होता है और इसकी याली वैरायटी बहुत ब्यूटीफुल लगती है, ये सेमी सेड में बहुत अच्छी चलती है, तो इन्हें भी बाय कर सकते हैं। और इनके पास एरेका पाम का बहुत ही प्यारा कलेक्शन है, बहुत बड़ा कलेक्शन है, आपको हर साइज़ के प्लांट यहाँ पे मिल जाएंगे। और इनके प्लांट के हाइट के हिसाब से ही इनके प्राइस है, जैसे ये छोटे पॉट में लगे हैं तो ये थोड़े कम रेट में मिल जाएंगे। फिर ये क्रिसमस ट्री, ये भी एक परमानेंट प्लांट है, तो इन्हें भी आप अभी बाय कर सकते हैं। डेफनबेकिया, यहाँ पे इनकी कंडीशन ख़राब है लेकिन आप इन्हें बाय कर सकते हैं क्योंकि हमें तो इन्हें इंडोर ग्रो करना है, ये इंडोर बहुत अच्छे चलते हैं, तो आप इन्हें भी बाय कर सकते हैं। फिर ये है स्नैक प्लांट। स्नैक प्लांट एक परमानेंट प्लांट है, बहुत हार्डी प्लांट है, ये ऑल सीजन बहुत अच्छे से ग्रो होता है, तो आप इन्हें भी अभी बाय कर सकते हैं। ये है डेविल बैकबोन, तो समर में तो इनकी लीव झड़ना शुरू हो जाती है, लेकिन ये बहुत ही हार्डी प्लांट है, तो यदि आपको ऑफ सीजन में कम रेट में मिल जाए तो आप इन्हें भी बाय कर सकते हैं। और यहाँ से ये सारे सकुलेंट है, इनके पास सकुलेंट का कलेक्शन बहुत ही ज़्यादा प्यारा है।
और ये इंडोर बहुत अच्छे चलते हैं, यानी सेमी शेड प्लेस पे बहुत अच्छे चलते हैं। तो आपको सकुलेंट पसंद हो तो आप इन्हें भी अभी बाय कर सकते हैं, क्योंकि समर सीजन में इनकी ग्रोथ का पीरियड होता है तो इनकी कटिंग भी बहुत आसानी से लग जाती है। फिर ये एस्पेरेगस है, ये भी परमानेंट प्लांट है तो इन्हें भी आप बाय कर सकते हैं। ये मैरीगोल्ड है तो मैरीगोल्ड तो ऑल सीजन ब्लूमिंग करते हैं। अभी भी देखिए इनमें बर्ड्स बनी हुई है तो इन्हें भी बाय कर सकते हैं। फिर ये है यहाँ से ओरिएंडर ओरिएंडर भी बाय कर सकते हैं। ये है कॉसमॉस तो कॉसमॉस की ये जो वैरायटी है ये तो विंटर में ब्लूमिंग करती है, लेकिन इनकी जो दूसरी वैरायटी आती है वो समर सीजन में बहुत हैवी ब्लूमिंग करती है और कॉसमॉस बहुत हार्डी प्लांट होता है, तो आप कॉसमॉस भी इस समय बाय कर सकते हैं। जितनी ज़्यादा इन्हें टेम्परेचर मिलता है ये उतने ही ज़्यादा अच्छे से ब्लूम करते हैं। अभी हम कुछ विंटर सीजन के भी प्लांट बाय कर सकते हैं, जैसे ये कैलेंडुला, इनमें अप्रैल तक बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है और इनमें बहुत जल्दी सीड बनते हैं, तो हम इनके सीड भी कलेक्ट करके नेक्स्ट ईयर ढेरों प्लांट बना सकते हैं। जैसे ये पेंजी, इनमें भी मई तक काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होती है, तो इन्हें भी आप अभी बाय कर सकते हैं और इनमें सीड भी काफ़ी अच्छे बन जाते हैं। बस इन्हें आप ग्रीन नेट के नीचे शिफ्ट करिए या पार्शियल शेड पे रख दीजिए तो ये प्लांट अच्छे चलेंगे। ये स्नेक प्लांट की दूसरी वैरायटी है। ये कोलियस, कोलियस भी अभी आप बाय कर सकते हैं क्योंकि समर सीजन में तो ये कोलियस ही बहुत अच्छे चलते हैं। ये सेफ्लेरिया, ये भी एक परमानेंट प्लांट है, काफ़ी हार्डी प्लांट है, तो इस प्लांट को भी आप अभी बाय कर सकते हैं। ये कटिंग से भी बहुत ज़्यादा आसानी से लग जाता है, तो अभी आप प्लांट बाय कर लीजिए और इनकी कटिंग लगा के ढेरों प्लांट बना सकते हैं। पोनीटेल पॉम, ये तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, तो इन्हें भी आप बाय कर सकते हैं। ये भी एक परमानेंट प्लांट है, बहुत हार्डी प्लांट है। ये सिनरेरिया, इनके फ्लावर क्लस्टर में आते हैं और इनके कलर्स भी बहुत ज़्यादा प्यारे प्यारे होते हैं। ये पार्शियल शेड में चलने वाला प्लांट है, तो आप बालकनी गार्डनिंग करते हैं तो आप इस प्लांट को अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए। और यहाँ देखिए ये छोटे-छोटे से नर्सरी बैग में ये स्नेक प्लांट कितने ज़्यादा बड़े हो गए हैं, तो ये बहुत अच्छे से चल रहे हैं। और ये पोनीटेल पाम में इनके काफ़ी ज़्यादा डस्ट इकट्ठा हो गया है, इसलिए ये ठीक नहीं लग रहे हैं, लेकिन आप इसे सेरेमिक पॉट में लगाएं ना तो ये बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगते हैं। और इनके पास अभी कैलेंडुला के काफ़ी ज़्यादा प्लांट हैं और इन्हें तो सैलेड में भी यूज़ किया जाता है, तो आप इस हिसाब से भी इसे बाय कर सकते हैं। और यहाँ से इनके ये सारे कैलेंचू के कलेक्शन हैं, कुछ सीडम भी है। ये देखिए कैलेंचू का इनका कितना ब्यूटीफुल कलेक्शन है। अडेनियम के प्लांट भी आप अभी बाय कर लें, क्योंकि अब तो सबसे ज़्यादा अच्छी ब्लूमिंग यही प्लांट करेंगे। और आप रोज़ लवर हैं तो अभी आप इनके प्लांट बाय कर लीजिए। फिर मार्च के बाद रोज़ के प्लांट को हमें बाय नहीं करना चाहिए, क्योंकि उस समय हम अपने प्लांट की रिपोर्टिंग नहीं कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने आपसे वही प्लांट शेयर किए हैं जिन्हें हमें अभी बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो इसी तरीके से अपना सपोर्ट बनाए रखिए।